अंग्रेजी में एक कहावत है, hitting two birds with one stone, यानी एक पंथ दो काज, एक तीर से दो निशाने। इनका अर्थ है जब आपको एक ही कार्य से अनेकों लाभ मिले। ये बिल्कुल ऐसा है जैसा आप बाजार से सत्तर रुपए का डिटर्जेंट खरीदने जाएँ और उसमें आपको सात लाख की गाड़ी जीतने का मौका मिल जाए। वैसा ऐसे तो मुश्किल ही देखने को मिलता है, लेकिन केंद्र सरकार ने डिजिटलीकरण की सहायता से ऐसा ही एक पंथ दो काज का काम किया है। सरकार ने अब करोड़ों फर्जी राशन कार्डों की पहचान की है। क्या है पूरा मामला, जानेंगे विस्तार से टीएफआई पर मेरे यानी अंकित कुंवर के साथ। तो चलिए आरंभ करते हैं। देश भर में जाली राशन कार्ड का बोलबाला है, लेकिन उत्तर प्रदेश में बाकायदा सहज जनसेवा केंद्र में काम होता है, तभी तो ऐसा भ्रष्टाचार खुलकर सामने आता है। जब देश में ऐसे भ्रष्टाचार हो रहा हो तो सरकार के लिए यह चुनौती होती है कि वह इसे ठीक करने की दिशा में काम करे। केंद्र की भाजपा सरकार ने ऐसे ही भ्रष्टाचार को दूर करने की दिशा में कार्य किया है और अब सरकार ने ऐसे मामलों का लेखा जोखा करना भी शुरू किया है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने शुक्रवार को बताया है कि सरकार ने साल 2014 से साल 2021 के दौरान चार दशमलव दो आठ करोड़ फर्जी राशन कार्ड रद्द किए हैं। आधार और सूचना प्रौद्योगिकी के व्यापक उपयोग ने फर्जी उपयोगकर्ताओं का पता लगाने में मदद की है। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत उचित मूल्य की दुकानों पर इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट्स ऑफ सेल उपकरण एपीएस डीलरों द्वारा संचालित किया जाता है। इससे लोगों के फर्जी राशन कार्ड को पहचानने में मदद मिलेगी। इसके अलावा विकलांग और वृद्ध लाभार्थियों को, जिनके घर में कोई अन्य वयस्क सदस्य नहीं है और जो एफपीएस से राशन प्राप्त करने की स्थिति में नहीं है, उन्हें राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के सब्सिडी वाले खाद्यान्न की नियमित डिलीवरी सुनिश्चित करने के लिए या तो होम डिलीवरी के माध्यम से या उनके नामित व्यक्तियों के माध्यम से खाद्यान्न के विशेष वितरण के लिए तंत्र को लागू करने की सलाह दी गई। इसके बाद ज्योति ने भी बताया है कि राशन कार्ड को जोड़ना और हटाना एक सतत प्रक्रिया है, जिसमें राज्य, संघ राज्य क्षेत्र नियमित रूप से अपने राशन कार्ड लाभार्थियों की सूची की समीक्षा करते रहते हैं, ताकि उचित सत्यापन के बाद संभावित अपात्र, डुप्लीकेट या फर्जी राशन कार्डों की पहचान की जा सके और उन्हें हटाया जा सके। इस प्रकार के निरीक्षण में फील्ड और डोर भी शामिल हो सकते हैं। घर घर जाकर सत्यापन करना और अन्य वास्तविक रूप से पात्र और छुटे हुए परिवारों लाभार्थियों को शामिल करना भी सरकार की योजना में शामिल है। एनएफएसए कवरेज की अपनी अपनी सीमा तक लाभ पात्र आदिवासी और गरीब परिवार व्यक्ति भी शामिल हो सकते हैं। मंत्री ने बताया, तदनुसार टीडीपीएस सुधारों के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग, राशन कार्ड डेटा के डिजिटलीकरण, डी डुप्लीकेशन प्रक्रिया, स्थायी प्रवास, मृत्यु अपात्र, डुप्लीकेट, फर्जी राशन कार्डों की पहचान पत्र आदि के कारण राज्य और केंद्र सरकार ने तमाम लोगों को रद्द करने की सूचना दी है। साल 2014 से साल 2021 की अवधि के दौरान अब तक कुल चार दशमलव दो आठ करोड़ ऐसे फर्जी राशन कार्ड रद्द किए गए हैं। यानी मिला जुला कर यह कहा जाए कि आधार कार्ड का डिजिटलीकरण करना अब अपना लाभ दिखा रहा है। यह आवश्यक है कि समाज के वे लोग जिन्हें सच में ऐसी योजनाओं की आवश्यकता है, उन तक यह लाभ पहुंचे। सरकार अब इसी मोर्चे पर प्रतिबद्ध दिख रही है।
राशन से जुड़ी दूसरी खबर यह है कि उत्तर प्रदेश में 12 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत लाभार्थियों को निःशुल्क खाद्यान्न वितरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस सरकारी राशन वितरण महाअभियान के आगाज के साथ सूबे के 15 करोड़ लोगों को अब से होली तक दोगुना राशन मिल सकेगा। लाभार्थियों को इसके तहत अनाज के साथ चना, दाल, तेल और नमक भी मुफ्त में दिया जाएगा। सूबे की राजधानी लखनऊ में आयोजित कार्यक्रम में सीएम योगी ने कहा, यही प्रयास है कि डबल इंजन की सरकार का डबल खाद्यान्न का लाभ भी हर जरूरतमंद को मिले। आज इसी खाद्यान्न वितरण का शुभारंभ किया जा रहा है। उन्होंने दावा किया कि पिछली सरकारों में गरीबी के राशन पर खाद्यान्न माफियाओं का डाका पड़ जाता था। जो राशन गरीबों को मिलना चाहिए था वो उन्हें नहीं मिल पाता था। बकौल मुख्यमंत्री, जब वो लोक सत्ता में थे तब गरीबों को राशन नहीं मिलता था, स्वास्थ्य सुविधाएं बदहाल थीं, अपराधियों पर दुलार आता था। जब सत्ता हाथ से चली गई तो वैक्सीन को लेकर दुष्प्रचार भी शुरू कर दिया गया। लोकहित सरकार का फर्ज केंद्र सरकार निभा रही है और यह काबिल तारीफ है। भारत सरकार ने लंबे समय से गरीबों के लिए योजनाएं बनाई हैं। जमीन पर होने वाले ऐसे बदलावों की हम सबको तारीफ करनी चाहिए।